ब्रेकिंग न्यूज, आज के डेट में ICAI का इंपॉर्टेंट ANNOUNCEMENT आया CA exam May June 23 student के लिए। सारे स्टूडेंट के लिए इंपॉर्टेंट है, चाहे आप CA foundation का स्टूडेंट हो, इंटरमीडिएट का स्टूडेंट हो या CA final का स्टूडेंट हो, सारे स्टूडेंट के लिए ये ANNOUNCEMENT इंपॉर्टेंट है। जैसे ही कोई भी ANNOUNCEMENT आता है, ये चैनल पूरा कोशिश करता है सबसे पहले आपको अपडेट कर देने का। आप लोगों से छोटा सा रिक्वेस्ट करेंगे, प्लीज़ वीडियो को 1.5x या नहीं तो 2x speed में देखिएगा ताकि आपका टाइम बच सके। स्पीड में आप लोग देख लीजिए, बट स्किप मत कीजिएगा। स्किप करोगे तो आपके मन में डाउट आ सकता है। सबसे पहले आज के डेट में जो ANNOUNCEMENT आया, चार इंपॉर्टेंट ICAI का ANNOUNCEMENT आया, चारों के बारे में अपडेट करना है। अपडेट करने से पहले छोटा सा रिक्वेस्ट करेंगे, हम लोग का अपना फैमिली chartered studies कंप्लीट करने वाला है 2 लाख का फैमिली मेंबर, और chartered studies पिछले 3 सालों से सबसे पहले आपको अपडेट करते आ रहा है। तो जो भी स्टूडेंट अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके ऑल NOTIFICATION बेल दबा दीजिए ताकि आपको CA related एक भी इंपॉर्टेंट अपडेट और ANNOUNCEMENT मिस ना हो पाए। अपडेट देखने के लिए ICAI के ऑफिशियल वेबसाइट पे चलना पड़ेगा। सबसे पहले बात कर लेते हैं फर्स्ट ANNOUNCEMENT के बारे में। जैसे ही आप लोग ऑफिशियल वेबसाइट पे आओगे, स्टूडेंट वाला सेक्शन पे क्लिक करना, इसका साइड में BOS knowledge portal पे क्लिक करना, BOS knowledge portal के ऑफिशियल वेबसाइट पे आ जाना है। जैसे ही ऑफिशियल वेबसाइट पे आओगे, इसके बाद स्क्रॉल डाउन करके थोड़ा सा नीचे आना है। जैसे ही नीचे आओगे तो यहाँ पे स्टूडेंट जर्नल के नाम से एक सेक्शन शो करेगा, आपको इस पर क्लिक कर देना। जैसे ही क्लिक करोगे, आज के डेट में ICAI ने फरवरी 2023 का स्टूडेंट जर्नल रिलीज कर दिए CA foundation intermediate and final student के लिए। आप लोग ICAI के वेबसाइट से स्टूडेंट जर्नल डाउनलोड कर सकते हो फरवरी 2023 का, या ये PDF को मैं chartered studies के टेलीग्राम चैनल पे शेयर कर रहा हूँ, वहाँ से डाउनलोड कर लीजिएगा। स्टूडेंट जर्नल को एक बार जरूर गो थ्रू कीजिएगा आप लोग, चाहे आप CA foundation का स्टूडेंट हो, इंटरमीडिएट एंड फाइनल का स्टूडेंट। कम से कम CA final का student page number 7, CA intermediate का स्टूडेंट पेज नंबर 19 और CA foundation का स्टूडेंट पेज नंबर 20 को एक बार गो थ्रू जरूर कर लीजिएगा। अब बात कर लेते हैं ICAI का सेकंड ANNOUNCEMENT के बारे में, जो कि आज के डेट में ICAI ने अपडेट किए हैं। ये जो भी ANNOUNCEMENT बता रहे हैं पेज नंबर 29 से अब बताएंगे स्टूडेंट जर्नल का। जो भी ICAI ने आज के डेट में अपडेट किया पूरा मैं आप लोगों को इन्फॉर्म कर रहा हूँ इस वीडियो में। जैसे कि आप लोगों को पता है 10 जनवरी 2023 के डेट में ANNOUNCEMENT आया था। इस ANNOUNCEMENT को एक बार फिर से अपडेट कर दिए, मेरा मतलब एक बार फिर से इन्फॉर्म कर रहे हैं CA student को। CA foundation June 23 का एग्जाम स्टार्ट हो रहा है 24 जून 2023 से। एग्जाम डेट शीट आपके स्क्रीन पे शो कर रहा है, आप लोग चाहो तो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो। CA intermediate group 1 का एग्जाम स्टार्ट हो रहा है 3 मई 2023 से। ग्रुप 2 का एग्जाम स्टार्ट हो रहा है 12 मई 2023 से। CA final group 1 का एग्जाम स्टार्ट हो रहा है 2 मई 2023 से और ग्रुप 2 का एग्जाम स्टार्ट हो रहा है CA final का 11 मई 2023 से। एग्जाम टाइमिंग का बात किया जाए तो सबसे पहले CA foundation का पेपर 1 एंड पेपर 2 का एग्जाम टाइमिंग है 2 PM से लेकर के 5 PM तक। CA foundation paper 3 and paper 4 का टाइमिंग है 2 PM से लेकर के 4 PM तक। CA intermediate all paper का पेपर टाइमिंग है 2 PM से लेकर के 5 PM तक। CA final का ऑल पेपर का पेपर टाइमिंग है 2 PM से लेकर के 5 PM तक। बस इलेक्टिव पेपर का पेपर टाइमिंग थोड़ा सा बढ़ जाएगा। CA final paper number 6 का पेपर टाइमिंग रहेगा 2 PM से लेकर के 6 PM तक। अब बात कर लेते हैं ICAI का एग्जाम सेंटर इंडिया में या ओवरसीज में कहाँ कहाँ पे है।
यहाँ पे नेम ऑफ स्टेट है, उस स्टेट में उस सिटी में कितना टोटल सेंटर है इसके बारे में अपडेट किया गया है इसमें, और नेम ऑफ एग्जामिनेशन सेंटर। आप लोग जहाँ भी एग्जाम देना चाहते हो एक बार चेक कर लीजिए क्या वहाँ पे एग्जाम सेंटर है, नहीं होगा तो नियर एग्जाम सेंटर को देख लोगे, वहीं पे आप लोग एग्जाम फॉर्म फिल करते समय फॉर्म फिल करोगे। जैसे कि मैं बिहार में रहता हूँ, बिहार में टोटल नंबर ऑफ सिटी में 12 शहरों में सेंटर है सीए का। अब मैं सबसे पहले कैसे चेक करूँगा, आप लोग भी स्टेट वाइज ऐसे ही चेक करोगे। मेरा घर मुजफ्फरपुर जिला में है तो मैं देखूंगा क्या मुजफ्फरपुर में एग्जाम सेंटर है, लेकिन मैं अभी तो रह रहा हूं फिलहाल पटना में, तो एग्जाम देने तो मुजफ्फरपुर नहीं जाऊंगा, पटना में रह रहा हूं तो पटना में ही एग्जाम दूंगा। इस टाइप से आप लोग सोचोगे और एग्जाम सेंटर को देखोगे। मैं जो समझाने का कोशिश कर रहा हूँ I hope कि आप लोग समझे होंगे। अब आपके स्क्रीन पे ओवरसीज में कहाँ कहाँ पे एग्जाम सेंटर है वो शो कर रहा है। और हाँ, एक और इंपॉर्टेंट बात, इस बार चाहे आप CA foundation का एग्जाम फॉर्म फिल कर रहे हो, इंटरमीडिएट या फाइनल का, एसएसपी पोर्टल के थ्रू आप लोग एग्जाम फॉर्म फिल करोगे। एग्जामिनेशन वेबसाइट के थ्रू नहीं एग्जाम फॉर्म फिल करना, एग्जामिनेशन वेबसाइट को ऑलरेडी रिमूव कर दिया गया है। क्वेश्चन आ सकता है CA foundation intermediate and final का एग्जाम फॉर्म फिलिंग कब से स्टार्ट है, तो 3 फरवरी 2023 से स्टार्ट है। आखिरी डेट क्या होगा विदाउट लेट फाइन, तो 24 फरवरी 2023 तक आप लोग एग्जाम फॉर्म फिल कर सकते हो। विथ लेट फाइन आप लोग 3 मार्च 2023 तक एग्जाम फॉर्म फिल कर सकते हो। लेट फाइन कितना लगेगा, तो 600 एडिशनल लग जाएगा सारे स्टूडेंट के लिए। क्वेश्चन आ सकता है CA foundation intermediate and final का एग्जाम फॉर्म फिल कैसे करना और वीडियो कैसे देखने को मिलेगा। लाइव डेमो इस चैनल पे वीडियो आएगा। CA foundation intermediate final May June 23 का कैसे एग्जाम फॉर्म फिल करना, कब तक वीडियो देखने को मिलेगा, तो 3 फरवरी 2023 को ही वीडियो आ जाएगा। सबसे पहले CA foundation का आएगा, इसके बाद इंटरमीडिएट का आएगा और इसके बाद CA final का आएगा। तो प्लीज आप लोग वीडियो देख के ही एग्जाम फॉर्म फिल करें। वीडियो देख के एग्जाम फॉर्म फिल करोगे तो आपको कोई भी डाउट नहीं रहेगा और ना ही कोई मिस्टेक करोगे। CA intermediate किसी एक ग्रुप का एग्जाम फॉर्म फिल करोगे तो 1500 एग्जाम फी और बोथ ग्रुप का एग्जाम फॉर्म फिल करोगे तो 2700। चाहे आप ग्रुप 1 का एग्जाम फॉर्म फिल करो CA intermediate का या ग्रुप 2 का, आपको 1500 एग्जाम फी लगेगा। बोथ ग्रुप का करोगे तो 2700। अब बात कर लेते हैं CA final, किसी एक ग्रुप का एग्जाम फॉर्म फिल करोगे तो 1800, चाहे आप ग्रुप 1 का एग्जाम फॉर्म फिल करो CA final का या ग्रुप 2 का, 1800 सिंगल ग्रुप करके करोगे तो, और बोथ ग्रुप का एग्जाम फॉर्म फिल करोगे तो 3300। और अब बात कर लेते हैं CA foundation का एग्जाम फॉर्म फिल के बारे में, तो CA foundation का एग्जाम फी है 1500। देखो आप CA foundation का एग्जाम फॉर्म फिल कर रहे हो इंटरमीडिएट या फाइनल का, आपके बैंक में 20 से 30 रुपया ज़्यादा होना चाहिए। मेरे हिसाब से 10 रुपया से लेकर के 28 रुपया तक कुछ चार्जेस कट जाता है। वो चार्जेस डिपेंड करता है आप किसके थ्रू पेमेंट कर रहे हो। अगर सफिशिएंट बैलेंस नहीं रहेगा तो पेमेंट फेल्ड हो जाएगा। अब बात कर लेते हैं थर्ड इंपॉर्टेंट ANNOUNCEMENT के बारे में। ये ANNOUNCEMENT है ICAI scholarship से रिलेटेड। तो ICAI scholarship से रिलेटेड मैंने ऑलरेडी वीडियो बना दिया है डिटेल में, कौन से स्टूडेंट ICAI का स्कॉलरशिप के लिए अप्लाई कर सकते हैं, कंडीशन क्या है, डिटेल वीडियो ऑलरेडी बना रखा है। वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। बाकी आप लोग स्टूडेंट जर्नल को एक बार गो थ्रू कर लेना, आपका डाउट क्लियर हो जाएगा। अब बात कर लेते हैं फोर्थ इंपॉर्टेंट अपडेट के बारे में।
ICAI Hyderabad branch host कर रहा है ग्रैंड फिनाले, जो कि स्केचिंग पोएट्री से रिलेटेड कंपटीशन का। अब बात कर लेते हैं कौन से डेट को हो रहा है, इसको देखना कैसे है इसके बारे में। सबसे पहले जान लेते हैं डेट के बारे में। 4 फरवरी 2023 को हो रहा है, 9 AM से लेकर के 5 PM तक चलेगा। लिंक गिवन है यहाँ पे देखने की, इस लिंक पे क्लिक करके आप लोग देख सकते हो। मेरे हिसाब से आप ICAI YouTube channel के थ्रू भी लाइव होगा तो आप लोग वहाँ पे भी देख सकते हो। एक बार फिर से बोल रहे हैं, फरवरी 2023 स्टूडेंट जर्नल को मैं chartered studies के टेलीग्राम चैनल पे शेयर कर रहा हूँ। वीडियो को यहाँ तक देखने के लिए thank you so much. और हाँ, चैनल पे कैसे सर्च करोगे, टेलीग्राम चैनल पे जाओगे, टेलीग्राम पे सर्च करना है chartered studies, या इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा।